राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको सावन मास की पुत्रदा एकादशी की कथा और महात्म्य सुनाएंगे। दोस्तों, हिंदू धर्म में एकादशी व्रत का बड़ा ही महत्व बताया गया है। एकादशी तिथि भगवान विष्णु जी को समर्पित है। सावन मास में आने वाली पुत्रदा एकादशी का व्रत रखने से संतान सुख की प्राप्ति और संतान संबंधी सभी समस्याओं का निवारण हो जाता है। मान्यता है इस व्रत को करने से वाजपेयी यज्ञ के बराबर पुण्य फल की प्राप्ति होती है और संतान संबंधी सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। कहा यह भी जाता है कि जो निसंतान दंपत्ति पूरे तन मन से इस व्रत को करें तो उन्हें संतान सुख अवश्य ही प्राप्त होता है। पुत्रदा एकादशी का व्रत रखने से संतान को जीवन में सफलता मिलती है। संतान के जीवन में आने वाली सभी परेशानियां, कष्ट, विघ्न, बाधाएं दूर हो जाते हैं। इस एकादशी व्रत के महात्म्य के बारे में स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर को बताया था। एकादशी का व्रत पापों से मुक्ति दिलाने वाला है। माना जाता है पुत्रदा एकादशी का व्रत करने से घर में सुख समृद्धि आती है और भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। एकादशी का व्रत सभी व्रतों में श्रेष्ठ माना जाता है। आज के दिन पुत्रदा एकादशी की कथा सुनने मात्र से ही भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा से संतान सुखी, धनवान और दीर्घायु होती हैं। इसके साथ ही घर में सुख समृद्धि बनी रहती है और सौभाग्य की प्राप्ति होती है। पुत्रदा एकादशी की कथा इस प्रकार है। एक बार श्री युधिष्ठिर कहने लगे, हे भगवान, श्रावण शुक्ल एकादशी का क्या नाम है? इस व्रत को करने की विधि क्या है तथा इसका महात्म्य कृपा करके कहिए। मधुसूदन भगवान श्री कृष्ण कहने लगे कि इस एकादशी का नाम पुत्रदा एकादशी है। अब आप शांतिपूर्वक इसकी कथा सुनिए। इसके सुनने मात्र से ही वाजपेयी यज्ञ का फल प्राप्त होता है। निसंतान दंपत्ति को संतान की प्राप्ति होती है। इसके साथ ही संतान सुखी, धनवान और दीर्घायु होते हैं। कथा इस प्रकार है। द्वापर युग के आरंभ में महिष्मती नाम की एक नगरी थी, जिसमें महीजीत नाम का राजा राज्य करता था। लेकिन पुत्रहीन होने के कारण राजा को राज्य सुखदायक नहीं लगता था।
उनका मानना था कि जिसके संतान ना हो, उसके लिए यह लोक और परलोक दोनों ही दुखदायक हैं। पुत्र सुख की प्राप्ति के लिए राजा ने अनेक उपाय किए, परंतु राजा को पुत्र की प्राप्ति नहीं हुई। वृद्धावस्था आती देखकर राजा ने प्रजा के प्रतिनिधियों को बुलाया और कहा, हे प्रजाजनों, मेरे खजाने में अन्याय से उपार्जन किया हुआ धन नहीं है। ना मैंने कभी देवताओं तथा ब्राह्मणों का धन छीना है। किसी दूसरे की धरोहर भी मैंने नहीं ली। प्रजा को पुत्र के समान पालता रहा। मैं अपराधियों को पुत्र तथा बांधवों की तरह दंड देता रहा। कभी किसी से घृणा नहीं की। सबको समान माना है। सज्जनों की सदा पूजा करता हूँ। इस प्रकार धर्मयुक्त राज्य करते हुए भी मेरे पुत्र नहीं है, सो मैं अत्यंत दुख पा रहा हूँ। इसका क्या कारण है? राजा महीजीत के इस बात को विचारने के लिए मंत्री तथा प्रजा के प्रतिनिधि वन को गए। वहां बड़े बड़े मुनि ऋषियों के दर्शन किए। राजा की उत्तम कामना की पूर्ति के लिए किसी श्रेष्ठ तपस्वी मुनि को देखते फिरते रहे। एक आश्रम में उन्होंने एक अत्यंत वयोवृद्ध धर्म के ज्ञाता, बड़े तपस्वी, परमात्मा में मन लगाए हुए निराहार, जितेंद्रिय, जितात्मा, जित क्रोध, सनातन धर्म के गुण तत्वों को जानने वाले, समस्त शास्त्रों के ज्ञाता महात्मा लोमश मुनि को देखा, जिनका कल्प के व्यतीत होने पर एक रोम गिरता था। सबने जाकर ऋषि को प्रणाम किया। उन लोगों को देखकर मुनि ने पूछा कि आप लोग किस कारण से आए हैं? निसंदेह मैं आप लोगों का हित करूंगा। मेरा जन्म केवल दूसरों के उपकार के लिए हुआ है, इसमें संदेह मत करो। लोमश ऋषि के ऐसे वचन सुनकर सब लोग बोले, हे महर्षि, आप हमारी बात जानने में ब्रह्मा से भी अधिक समर्थ हैं, अतः आप हमारे इस संदेह को दूर कीजिए। महिष्मती पुरी के धर्मात्मा राजा महीजीत प्रजा का पुत्र के समान पालन करते हैं, फिर भी वह पुत्रहीन होने के कारण बहुत दुखी हैं। उन लोगों ने आगे कहा कि हम लोग उनकी प्रजा हैं, अतः उनके दुख से हम भी दुखी हैं। आपके दर्शन से हमें पूर्ण विश्वास है कि हमारा यह संकट अवश्य ही दूर हो जाएगा, क्योंकि महान पुरुषों के दर्शन मात्र से अनेक कष्ट दूर हो जाते हैं। अब आप कृपा करके राजा के पुत्र होने का उपाय बतलाएं। यह वार्ता सुनकर ऋषि ने थोड़ी देर के लिए नेत्र बंद किए और राजा के पूर्व जन्म का वृतांत जानकर कहने लगे कि यह राजा पूर्व जन्म में एक निर्धन वैश्य था।
निर्धन होने के कारण इसने कई बुरे कर्म किए। यह एक गांव से दूसरे गांव व्यापार करने के लिए जाया करता था। एक समय ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की द्वादशी के दिन मध्यान्ह के समय वह दो दिन से भूखा प्यासा था। एक जलाशय पर जल पीने गया। उसी स्थान पर एक तत्काल की ब्याही हुई प्यासी गौ जल पी रही थी। राजा ने उस प्यासी गाय को जल पीते हुए से हटा दिया और स्वयं जल पीने लगा। इसलिए राजा को यह दुख सहना पड़ा। एकादशी के दिन भूखा रहने से वह राजा हुआ और प्यासी गौ को जल पीते हुए हटाने के कारण पुत्र वियोग का दुख सहना पड़ रहा है। ऐसा सुनकर सब लोग कहने लगे कि हे ऋषि, शास्त्रों में पापों का प्रायश्चित भी लिखा है, अतः जिस प्रकार राजा का यह पाप नष्ट हो जाए, आप ऐसा उपाय बतलाइए। लोमश ऋषि कहने लगे कि श्रावण शुक्ल पक्ष की एकादशी को, जिसे पुत्रदा एकादशी भी कहते हैं, तुम सब लोग व्रत करो और रात्रि को जागरण करो, तो इससे राजा का यह पूर्व जन्म का पाप अवश्य ही नष्ट हो जाएगा। साथ ही राजा को पुत्र की अवश्य ही प्राप्ति होगी। लोमश ऋषि के ऐसे वचन सुनकर मंत्रियों सहित सारी प्रजा नगर को वापस लौट आई और जब श्रावण शुक्ल एकादशी आई तो ऋषि की आज्ञा अनुसार सबने पुत्रदा एकादशी का व्रत और जागरण किया। इसके पश्चात द्वादशी के दिन इसके पुण्य का फल राजा को दिया गया। उस पुण्य के प्रभाव से रानी ने गर्भ धारण किया और प्रसव काल समाप्त होने पर उसके एक बड़ा तेजस्वी पुत्र उत्पन्न हुआ। इसलिए हे राजन, इस श्रावण शुक्ल एकादशी का नाम पुत्रदा पड़ा। अतः संतान सुख की इच्छा हासिल करने वाले इस व्रत को अवश्य करें। इसके महात्म्य को सुनने से मनुष्य सब पापों से मुक्त हो जाता है और इस लोक में संतान सुख भोग कर परलोक में स्वर्ग को प्राप्त होता है। दोस्तों, पुत्रदा एकादशी साल में दो बार आती है। सावन माह के शुक्ल पक्ष की पुत्रदा एकादशी को सावन पुत्रदा एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस एकादशी का व्रत निर्जला या जल के साथ या फलहार व्रत के साथ भी किया जा सकता है। व्रत रखने वालों को दसवीं तिथि से ही सात्विक आहार ग्रहण करना चाहिए। ब्रह्मचर्य के नियमों का पालन भी करना चाहिए। व्रत के दिन सुबह स्नान कर व्रत का संकल्प लें और भगवान विष्णु की पूजा करें। इसके बाद इस कथा को अवश्य ही सुनें। फिर रात्रि में भजन कीर्तन करते हुए भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन करें। फिर द्वादशी तिथि पर किसी भूखे व्यक्ति या ब्राह्मण को भोजन कराकर अपना व्रत खोलें।
संतान सुख की इच्छा रखने वाले व्यक्तियों को पुत्रदा एकादशी का व्रत अवश्य ही रखना चाहिए। आज के दिन पुत्रदा एकादशी की कथा सुनने मात्र से ही संतान सुखी, धनवान और दीर्घायु होती हैं। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से संतान संबंधी कष्ट दूर हो जाते हैं। इसके साथ ही वाजपेयी यज्ञ के बराबर पुण्य फल की प्राप्ति होती है। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.